स्वागत है दोस्तों आपका हमारे चैनल ट्रांस्पोर्ट गुरुजी में अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को यूट्यूब पे सब्सक्राइब नहीं किया है तो किट्पैकर सब्सक्राइब कर लिजे अगर आप ये वीडियो को फेस्बुक पे देख रहे हैं तो आप पे वीडियो बनाकिर के दिया है उससे आपको कुछ नकुछ आपके बिजनस में फर्क बडा होगा या फिर आकर आपनेसे फर्क सक्ता है तो अभी का सिम्मेंट करने वाले हुके इंसोरेंस ख्लेम गारियों के बारे में इस तो इससे फोरह महीन हिवेज चलेगा पांच्ष मुतर पर्टी इंसोर्इंट के लिए बात करते हैं सबसे पहली बात आती है कि हम इनसोर जान करवाये क्यों जरूरत क्या थी होगा तो दोस्तों मैं आपको बता दो कि motor vehicle act के अंतरगत आपको third party insurance लेना अनिवार्ज है आपके गाड़ी के लिए ताकि आपके गाड़ी से किसी का भी property डैमेज होता है या फिर कोई वेक्तिक हायल होता है या आपके वेक्तिक से किसी की मौत हो जाती है तो उस condition में insurance company जो कि आपका second party होता है वो उस laws को cover करे और जो भी बीमा से related जो उनका पैसा होता है आर्थिक मदद होता है वो कर पाए तो एक्चॉल में third party insurance से related जो है सबसे पहले मैं बात करूंगा और third party insurance जो है government के rule के हिसाब से लेना अनिवार्ज है दोस्तों third party insurance में cover किसको किसको मिलता है तो किसी तरह का कोई अपंगता आती है या फिर एक्सिदेंट में किसी तरह का बहुत जाता चोट लगता है तो इस condition में जो insurance company है वो उसका लोस का भड़पाई करेगा इसके बाद दोस्तों और किसकी होती है तो इसके बाद दोस्तों अगर आपका जो गाड़ी है वो सवारी ग करती है तो इसका भी जो क्लेम होता है वो insurance company आपको देगा मतलों लोगों को मिलेगा insurance company के तरफ से इसके बाद और दोस्तों बात करते हैं तो अगर आपकी गाड़ी से किसी की property damage होती है मानि कोई घड़ है घड़ आपने ले जाकर उसके घड़ के अंदर गुसा दिया आपन condition में क्या होता है उसका घड़ तूड जाता है अगर उस गाड़ी का insurance होगा तो जो घड़ जिसका घड़ उसने तोड़ा है उसके मालिक को उसका claim मिलेगा उसी के हिसाफ से मैं बतारा को अगर आपकी गारी से किसी के property damage होती है तो उस condition में जो है आपको claim मिलेगा मतलब कि ज फर्ट पार्टी इंसोरेंस को दोस्तों एक्चल में comprehensive insurance भी बोला जाता है इसके अंदर अंतर का दोस्तों होता है क्या कि आपकी जो गारी है उस गारी का insurance होता है उस गारी के parts का insurance होता और उससे related आप claim कर सकते हैं जबकि third party insurance में ये cover नहीं होता है लोग क्या करते हैं प्रीम कुछ हो जाती है तो उनके गारी का insurance cover होता है जो claim होता हुँ उनको नहीं मिल पाता है तो अगर आप गारी का insurance करवाते हैं तो third party के साथ first party भी करवाई है ऐसे first party जो है वो mandatory नहीं है करवाना मट अगर आप दोनों एक साथ ले करके चले तो अच्छी बात है अगर आप दोनो करवाते हैं तो इससे क्या होगा कि आपका जो गारी है अगर किसी तरह से कुछ हती होती है तो उसका जो claim है आपको मिल सकता है अगर गारी accident हुई है या कुछ हुआ है और अगर उसका insurance नहीं करवा रखाया तो आपको अपने packet से हो पैसा देना पड़ेगा तो first party insurance में दोस् claim दिया जाता है जिसको कि एक तरह से बोला जाए तो approximate जो उसका जो value होता है depreciation के हिसाफ से 75% दिया जाता है और यह जो है company by company insurance company by company vary करता है हर insurance company एक value नहीं देता है कोई insurance company कोई अलग value देता है कोई insurance company कुछ अलग value देता है बट यह जो insurance value यह थोड़ा थोड़ा change होता रहता है अगर दोस्तो एक line में बोला जाए first party insurance में तो first party insurance अगर आपके गाड़ी का कोई parts damage होता है तो उसका cover आपको मिलेगा दूसरा अगर गाड़ी आपकी चोड़ी हो गई है या फिर पूरी तरह सनश्ट हो गई है तो उसका claim मिलेगा या फिर आपके गाड़ी का कोई उपकरन खड़ाब हो गया तो उसका cover पाई मिलेगा तो यह तीन चार चीज़े जो है दोस्तों यह first party insurance के अंदर आता है अब बात करते हैं दोस्तों की किस-किस condition में आपको claim नहीं मिलेगा तो पहला नमर अगर गाड़ी का driver जो गाड़ी चला रहा है अगर वो नसे में गाड़ी चल number नहीं मिलेगा तीसरा number अगर accident जानबुच्के किया गया हो अगर पता चले कि आपको आपने जो accident किया हो जानबुच्के किया हो चाहे उसको गाड़ी को जलाया हो तोड़ फोड़ किया हो किसी तरह का तो उस condition में भी insurance का claim नहीं मिलता है अब बात करते हैं दोस्तों कि इंस zero depreciation cover जा दोस्तों मैंने भी बताया था कि अगर आपका गाड़ी accident करता है तो आपको 75% या उससे कम depreciation के इंसाफ से जो आपके गाड़ी का जो उस समय value हो आपको दिया जाएगा बट अगर आप zero depreciation cover लेते हैं तो इस condition में आपके गाड़ी का जो value है वो नहीं गटाया जाए तो अगर आपकी गाड़ी चोड़ी हो गई है या नश्ट हो गई है तो उस condition में आप गड़ आपको invoice देते हैं तो आपके invoice के value के इंसाफ से आपको उस गाड़ी का जो कीमत होगा वो आपको अधा किया जाएगा तिसरा दोस्तों होता है engine protection cover अगर आपके गाड़ी के engine में क आपकी गाड़ी कही accident हुई है accident होने के बाद कभी कभी क्या होता है कि वहाँ पे insurance वाले टाइम नहीं पहुच पाते है या और कुछ पंगा हो जाता है बट यह कवर आप लेते हो तो आपका जो insurance company है वह on time आपको वहीं पर पहुचेगा और जितनी मदद हो सकती है वह insurance company यह जो है यह मैंने आपको बताया है अगर इससे और भी कुछ आनकारी आपको पता होगा अगर जो मैंने नहीं बता पाया है तो आप हमारे comment box में बता सकते हैं साथ साथ मैं मुझे WhatsApp में बता सकते हैं दोस्तों आज के लिए इतना है था मैं अपने नए वीडियो में insurance से related य दोस्तों आज के लिए इतना है था मैं अपने नए वीडियो में फिर से कुछ ने डिटियोल से साथ में लिए तब तक के लिए धन्यवाद